I'm walking alone the streets.
नमस्कार दोस्तों, तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल ट्रेवलिशन पर। और आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं शेनेगन कंट्रीज़ के बारे में कि कौन-कौन सी शेनेगन कंट्रीज़ ने अपनी वीज़ा सर्विसेज रिज्यूम कर दी हैं और कौन-कौन सी कंट्रीज़ ने नहीं की है। क्योंकि आप में से बहुत से लोगों के मन में ये क्वेश्चन होगा कि कौन सी शेनेगन कंट्रीज़ के वीज़ा के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं और कौन सी वीज़ा के लिए हम नहीं अप्लाई कर सकते हैं और कौन सी कंट्रीज़ वीज़ा दे रही हैं और कौन सी शेनेगन कंट्रीज़ वीज़ा नहीं दे रही हैं। तो आज ये सब डाउट्स मैं आपके क्लियर कर दूंगा। तो सबसे पहले मैं ये बता दूं कि शेनेगन कंट्रीज़ में टोटल 26 कंट्रीज़ आती हैं। तो मैं टोटल 26 कंट्रीज़ की तो बात नहीं करने वाला हूं, बट कुछ शेनेगन कंट्रीज़ की बात करने वाला हूं जिनकी जानकारी मेरे पास है। और भी कोई नई जानकारी अगर आती है तो मैं तुरंत वो आप तक पहुंचाऊंगा वीडियो के माध्यम से। तो इसी के साथ वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको दे दूं कि VFS global पर आज ही अपडेट आया, एक नया अपडेट आया है twenty fourth of October two thousand twenty को। तो इसलिए आप पूरी वीडियो देखिएगा, कहीं भी स्किप मत करिएगा। हो सकता है कोई जानकारी आपसे आप तक ना पहुंच पाए, तो इस कारण पूरी वीडियो देखिएगा। ऑलरेडी मैं ये वीडियो छोटी ही बनाऊंगा, तो इसलिए पूरी वीडियो देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आज मैं एक ऐसी शेनेगन कंट्री की बात करने जा रहा हूं जिसने अपने सारे बॉर्डर ट्रेवलर्स के लिए खोल रखे हैं बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के। तो इस कंट्री का नाम है एस्टोनिया। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि एस्टोनिया ने short term stay visa and long term stay visa की एप्लीकेशंस लेना शुरू कर दिया है। अगर आप एस्टोनिया के वीज़ा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, अगर आप इन कैटेगरीज के लिए तो अप्लाई कर सकते हैं। अब दूसरे नंबर पे मैं बात करने जा रहा हूँ बेल्जियम की। तो मैं बता दूं कि बेल्जियम ने भी limited category short stay and long stay visa applications accept करना शुरू कर दी हैं। आप इनके सेंटर्स ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, इनकी एम्बेसी कहाँ पे है और वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। नहीं तो आप सबसे भरोसेमंद साइट VFS global से अप्लाई कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूंगा। तो आप उसके थ्रू किसी भी कंट्री के वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बेल्जियम का जैसा मैंने आपकी बताया कि limited short stay and long stay visa applications लेना शुरू कर दिया है। तो अगर आप इनमें से किसी कैटेगरी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब तीसरे नंबर पे मैं बात करने जा रहा हूँ डेनमार्क की। तो मैं बता दूं कि डेनमार्क ने D visa category के एप्लीकेशंस लेना शुरू कर दिया है और short stay and long stay visa application लेना भी शुरू कर दिया है। जी हाँ, डेनमार्क ने D visa एप्लीकेशन भी एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है और limited category short stay and long stay visa accept कर रही है डेनमार्क एम्बेसी। और अब मैं चौथे नंबर पे बात करने जा रहा हूँ फ्रांस की। तो मैं बता दूं कि फ्रांस ने भी D visa category application accept करना शुरू कर दी है और limited short stay and long stay visa application लेना भी शुरू कर दी है। तो आप ये ध्यान रखें अप्लाई करने से पहले कि हर एम्बेसी के टाइमिंग अलग है और किन किन दिन वो ऑपरेट होती है, तो ये आप ज़रूर ऑनलाइन चेक कर लें, उसके बाद ही अप्लाई करें।
तो अब पाँचवें नंबर पे मैं बात करने जा रहा हूँ लैटविया की। तो लैटविया सिर्फ अभी सिर्फ और सिर्फ student visa एप्लीकेशन ही एक्सेप्ट कर रही है लैटविया, तो इसलिए। और अब मैं छठे नंबर पे बात करने जा रहा हूँ ऐसी कंट्री की जो है जिसके बारे में मैंने अभी अपनी वीडियो में बताया आपको कि बहुत महत्वपूर्ण अपडेट आया है आज VFS global की तरफ से 24 अक्टूबर 2020 को, कि ये खुशखबरी भी है आप ट्रैवलर्स के लिए कि अगर आप में से कोई ऑस्ट्रिया जाना चाहता है घूमने के लिए तो अब वो उस visitor visa के लिए अप्लाई कर सकता है। अभी तक ऑस्ट्रिया सिर्फ work visa and student visa दे रही थी, बट आज ही जैसा कि अपडेट आया है तो अब ऑस्ट्रिया ने visitor visa की एप्लीकेशंस लेना भी शुरू कर दी हैं और अपने बॉर्डर टूरिस्ट के लिए पूरी तरह से खोल दी हैं। तो आप में से जो भी अप्लाई करना चाहता है वो ऑस्ट्रिया के वीज़ा के लिए, visitor visa के लिए अप्लाई कर सकता है, या ये जो मैंने कैटेगरीज बताई इनमें से जिस कैटेगरी के हिसाब से आप अप्लाई करना चाहें वो आप अप्लाई कर सकते हैं। और भी जितने भी शेनेगन कंट्रीज़ की एम्बेसी हैं वो भी अब ओपन हो रही हैं। स्विट्ज़रलैंड एम्बेसी ने अपनी वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर ओपन कर दिए हैं, सर्विसेज रिज्यूम कर दी है। और भी जो भी नई जानकारी या अपडेट आती है वो मैं आपको ज़रूर दूंगा वीडियो के माध्यम से। और अगर आप किसी और कंट्री से वीज़ा रिलेटेड जानकारी चाहते हैं जिनका नाम मैं आज अपनी इस वीडियो में नहीं ले पाया, जैसा कि मैंने बताया कि टोटल में 26 कंट्रीज़ की जानकारी मैं नहीं दे पाया, तो वो अगर किसी और कंट्री के वीज़ा के लिए जाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बताइए, मैं उस पर भी अलग वीडियो बनाऊंगा। नहीं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, मेल भी मैं अपना मेंशन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो आज की वीडियो में इतनी जानकारी आपको देनी थी और मैं फिर बोल रहा हूँ कि ऑस्ट्रिया ने visitor visa applications accept करना शुरू कर दी हैं और आप ऑस्ट्रिया इसके वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं, visitor visa के लिए। तो इसलिए ये एक आज जो अपडेट आया VFS global से, मैंने कहा ये आपको मैं ज़रूर बता दूँ। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और मैं बता दूं कि मैंने कुछ प्रोडक्ट्स के लिंक नीचे दे रखे हैं, तो अगर आप उनमें से कोई प्रोडक्ट लेना चाहते हैं या जो मेरा व्लॉगिंग सेटअप है मैंने उसके बारे में नीचे लिंक दे रखा है, अगर उनमें से आप कोई भी प्रोडक्ट मंगवाना चाहते हैं तो वो आप ले सकते हैं। तो अगर आप कुछ भी खरीदते हैं तो ये रहता है मुझे थोड़ा सा फ़ायदा हो जाता है। आप अगर ऐसे भी लेंगे वो प्रोडक्ट तो आपको उतने का पड़ेगा, अगर आप मेरी लिंक से परचेज़ करेंगे तो भी वो प्रोडक्ट आपको उतने का ही पड़ेगा। तो वो आपकी मर्ज़ी है, अगर आप लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। और अगर आपको उस लिंक पे क्लिक करके आप कोई और प्रोडक्ट भी मंगाते हैं तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, तो भी उसमें मेरा फ़ायदा ही होगा। और प्रोडक्ट लेकिन आपको उतने का ही पड़ेगा, वो बस थोड़ा सा मुझे फ़ायदा हो जाएगा। अगर आप उसमें क्लिक करके, ज़रूरी नहीं जैसे मैंने कैमरा का लिंक दिया है तो आप कैमरा मंगाएं, आप उस पर क्लिक करके कुछ और ऑर्डर करते हैं, मिक्सी या ग्राइंडर या एयरपॉड्स या ब्लूटूथ हेडफोन्स या कुछ भी ऑर्डर करते हैं तो आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और जैसी कोई नई अपडेट आती है VFS global से या किसी भी कंट्री के वीज़ा के बारे में तो मैं तुरंत जल्दी से जल्दी हो सके मैं आप तक पहुंचा दूंगा उसको। और अगर आपके मन में कोई और जानकारी है या कुछ और आप लेना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट कर दें और कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो इसी के साथ फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।